श्री श्रिवाय नमस्तु मंदिर में अगर दिया लगाने जा रहे हो बाती लगाई है आपने मंदिर के अंदर कुछ दिर बेठी है कुछ दिर इस्मर्ण करी है हमारे यहां तो यहां तक कहा गया है कि किसी मुर्दे को अगर जलाया भी जाता है तो कपाल किरिया तक रुकना पड़ता है कि थोड़ा रुकिये कोई पीछे से आ कर कुछ करना जा दीप जलाए थोड़ी दिर रुकिए और दीप का भी नियम है मारा दीप का भी नियम दीए में जो फूल बत्ती लगती है गोल बत्ती लगती है गोल वाली ये बत्ती हमेशा कोई विश्णु बगवान की पूजन कर रहे हो शिवजी की पूजन कर रहे हो कोई अन्य देवता का अगर आप इस्मरन कर रहे हो तो गोल बत्ती लगाई जाती है बगवान के मंदिर में पूजन कर रहे हो तो गोल बत्ती लगाई लंबी बत्ती लंबी वाली जो बत्ती होती है लच्मी की पूजन में देवी पूजन में जितनी भी माताओं की आप बत्ती नहीं लगती आप मटके के पास में परिंडे के पास में जल के पात्र के पास में कोई भी अगर दिया लगाएंगे तो घर में लच्मी नहीं टिकेगी कई लोग करते हैं कि परिंडे के पास मटके के पास में पानी के स्त्रोत के पास में जहां जल भरते हैं हंडा रखते हैं तंकी रखते हैं वहाँ पर मटके के पास बत्ती लगाओ दिया लगाओ पितर संत रहेंगे तो पित्रों को संत करो मना नहीं है पर दिया लगाने का निय में कि पित्रों को अगर आप दिया लगा रही हो मटके के पास परिंडे के पास या अमावस्या के दिन पित्रों के लिए अगर दीप लगा रही हो तो गोल बत्ती अगर लगाओगी तो कारिक कभी सफल गोल नहीं होगा, धन आएगा, जाएगा, ठीकेगा नहीं, इसलिए पित्रों के लिए अगर दिया लगाना है, उर्वजों के लिए दिया लगाना है, पित्रों के लिए अगर दीप लगाना है, तो लंबी बत्ती लगाएगे, लंबी बत्ती, मारत, लंबी बत्ती का प्रमान जीवन में बहुत जादा लच्छमी से तकलीप है कश्ट बहुत जादा है या इसलिए सायद कहा जाता है कि भगवान को सर्वस्रेश्ट कौन सा चंदन अच्छा लगता है आपको पहले भी कथा में का आगरा की कथा अगर किसने सुनी होगी तो उसमें बढ़न किया भगवान को सर्वस्रेश्ट चंदन कौन सा भगवान को सर्वस्रेश्ट चंदन कौन सा प्रिय है वो कौन सा चंदन है जो भगवान विश्णू को लगाएं राम को लगाएं कृष्ण को लगाएं वो कौन सा चंदन है जो श्री हरी को लगाया जाए तो जीते जी भगवान विश्ण वो एक बार गले लगाते हैं उसको कते हरी चंदन कौन सा चंदन है हरी चंदन बजार में नहीं मिलेगा हरी चंदन आपको बनाना पड़ेगा काईसे बनाना है तुलसी जब सूख जाए उसकी जड़ को निकाल लिया जाए वो जड़ को पानी में धो लिया जाए धोने के बाद उसको सिलवटे पर पत्थर पर घिसा जाए और घिस कर उसमें थोड़ा सा कुंकू, रोली डाल कर, तैयार करकर जो भगवान विश्नू के मस्तथ पर खिश्न राम के मस्तथ पर लगा देते हैं और उसकी एक बिंदी अपने हिर्दय पे लगा लेते हैं, जीते जी, भगवान एक बार उसको गले लगाते ही है हरी चंदन प्रियताव जैसे शिव महापुरान में रुद्रचंदन का भाव है शिव महापुरान में तो उसका कुमार एक खंड पडियेगा, जिसमें रुद्र चंदन का प्रमान है, रुद्र चंदन कैसा, रुद्र चंदन का प्रमान कैसा, तो महराज कहा, चंदन घिसकर, पीला चंदन घिसकर, उस चंदन को तीन मुखी रुद्राक्षे पर लपेट लिया जाता, तीन मुखी उस चंदन को आप शिवरात्री के दिन और कोई से भी महिने की शिवरात्री किसी भी महिने की हो सब फल्दाई होती है अगर आप पंचांग में देखेंगे तो शिवरात्री लिखी हुए आती है हर महिने शिवरात्री पढ़ती है किसी भी महिने की शिवरात्री पर रुद्र चन्नन अर्थात जो चन्नन का आपने तीन मुखी रुद्राक्ष में लेपन करा है उसका गोला बनाया है वो चन्नन मोटा कर लेना अच्छा बढ़िया इसा थोड़ती लगा पूरा रुद्राक्ष दिखना नहीं चीए पूरा लपेट कर उसको शंकर के शिवलिंग पर रख और फिर धीरे धीरे शंकर भगवान कवर जल अभिशेक करना प्रारम कर दीजिए वो चंदन पूरा धीरे धीरे शंकर के शिविलिंग पर डलना चाहिए शंकर के मूल्मंत्र श्री शिवाय नमस्तुभ्यं का जाफ करी ये कहलता है रुद्र cooperation इस चंदन के अभिशेक से महराज जो काम नहीं होता आप चैनल उस कारे को प्राप्ट पर सकते हों सिद्ह कर सकते हरी चन्दन रुद्र-चन्दन यह वो चन्दन है जो जीवन का सुक प्रदान करने वाल हैं अरे तत्व देना है मंगल है रहू है केतू है दशा बिकार चल रही है लच्षमी नहीं आ रही क्ष्ट भूत है फिक्रियां नहीं चल रही कहिं मत जाओ मेरे शिव की शरण में जाकर एक बार शिव महा पुराण को पूरी सुनो शास्त्र के हटकर कुछ नहीं बोलेंगे जो शास्त्र संबत है इसकंद पुराण में, विश्णु पुराण में, नरवदा पुराण में, लिंग पुराण में शुमहापुराण में भविष्व पुराण में जितनी जितनी बातें लिखी होती है उसको छाट छाट कर लेकर आते हैं आपको बता देते हैं कि आप ये कर लो उससे फाइदा मिल जाएगा कोई जोतीशी नहीं कोई कुछ नहीं बस केबल भजन करो शंकर का अनुमोधन करो और विश्वास रखो संकर पर तो किसी को एक रुपिया देने की जरुवत नहीं पड़ेगी भजन करो विश्वास संकर पर रखना जनम, मरन और परन वो देगा सुक वो देगा सम्रद्धी वो देगा जिसके घर में बहु रिद्धि सिद्धी हो जिसके घर में अमोध और प्रमोध पोते हो जिसके घर में शुब और लाब दरवाजे पर बेटे बनकर विराजमान होते हो जिसके घर में स्वयम अखंड सोभा के देने वाली पारवती हो जिसके घर में लच्मी देने वाली लच्मी पेल पत्र के पेड़ के नीचे जाड़ू लगाती हो जो स्वयम सरसती को स्वरप्रदान करता है वो शंकर है जब सब कुछ उसके पास में है कुबेर का खजाना वो चोर को दे देता है जब सर्वस्वता उसके पास है तो आप इदा उड़र डोलते क्यों हो क्यों डोलो उस पर विश्वास रखो वो शंभो वो शंकर वो तरकाल दरशी वो केलाशी वो अभिनाशी सुख देगा आनन देगा पाने का तरीका केवल उसको रिज्वाओ जो मंदिर आप से दूर हो जिस मंदिर में कोई नहीं जाता है जिस मंदिर में कोई दिया तक नहीं लगाता है उस मंदिर में तुम जाओ और उस मंदिर में एक दिन जाकर प्रकाश करता राना एक बार दिया जला कर आना मंदिर की सफाई कर याना संकर जी पे जल चड़ां कर, उंको इसनान कराकर, कोई पति पेड पोधे की पास में तोड के चड़ाया ना, दो चार बार करकर देखना कितना सांती, कितना धीरच, कितना आनंद, कितनी सम्रधी, कितनी लच्मी मिलती है, तुम करोगे, तुम हमारा स्वयम करिये व ब्रह्माम है बेकुन्ट के देउता भगवान विश्णु है और मर्तिव लोक का अगर कोई देव है तो वह महाँ देव है केवल शंकर मर्तिव लोग का दे अभी एक विचार करो तुमारे घर में अगर थोड़ी सी तकलीफ आई तो सबसे पहले अमेरिका में लड़का रे रहा वो आएगा क्या उना में बच्चे रे रहे हैं वो आएंगे क्या इन दोर में बेटी रे रही वो आएगी क्या सबसे पहले वो आएगा जो तुमारे घर के पास होगा या घर के तरीब में होगा बिल्कुल लगा हुआ होगा या घन में होगा अब आप कहा रहते हो जितने लोग कथा सुन रहे हैं सही बताना कहा रहते हो पर्थवी पर मर्तिव लोक में रहते हो और पुकार किसको रहे हो ब्रह्म लोक में पुकार किसको रहे हो इंद्र लोक में और जो घर के घर में रहा है जो तुम्हारे पास में रहा है जो मृत्यू लोक में रह रहा है उसको तो बुलाई दे रहा है कई लोग करते हैं कई लोगों किया दाते पडोसन को तो खुब चाही पिलाएंगे पडोसन की काकी के तो